विग बोस सीजन 13 के वीकेंड के वाल के आज के एपिसोड में देखेंगे फिल्म मेड इन चाइना की कास्ट मोनी रोई, बोमन इरानी और राजकुमर राओ आएंगे विग बोस के सेट्स पे वही मोनी रोई देंगी तीनों एक्टर्स को उड़नी चैलेंज परफॉर्म करने का टास्क फिर कंटेस्टेंस के बीच में होगा फॉर्म टास्क जिसमें हर कंटेस्टेंस को पैचानना हुगा कि ये डायलोग उसके पीट पीछे किसने बोला था और उसके चैरे पे जाके फॉर्म लगाना होगा जिसमें ज्यादातर कंटेस्टेंस सही अंदाजा लगाएंगे सिदर शुक्रा देवलीना और शेनास गिल के बीच में होगा शावर टास्क इस अफ़ते पावर काट टास्क के लिए सभी कंटेस्टेंस की डॉल बनाई जाएंगी जिसमें हरे को बताना हुगा कि बीच बोस के घर में रहने के लिए कौन सा कंटेस्टेंस अंदेजर्विंग है और उसकी डॉल को काला पानी में डालना होगा जिसमें सिदार शुक्रा लेंगे महीरा का नाम वहीं आसीम डियाज लेंगे देवलीना का नाम सिदार डे लेंगे शैनास का नाम वहीं अबु मलिक लेंगे रश्मी देशाई का नाम और पारत शाबरा लेंगे आरती सिंग का नाम इस तास्क में शेफाली बग्गा के अलावा सभी female contestants की डॉल होंगी काला पानी में इसी वज़े से power cut मिलेगा शेफाली बग्गा को कि वो किसी भी भी contestant को choose कर सकती है चाहे वो खुज को choose करें कि वो अगले आदेश तक कोई काम नहीं करेगा इसमें शेफाली लेती है सेहनास का नाम फिर made in china की टीम लेके आती है contestants के लिए कुछ तास जिसमें पारस चाबरा और रशमी देश्य को बेचना होता है साबुन और इसमें जीत जाते हैं पारस चावरा, वही सिदर्थ दे और शेहनास गिल को बेचना होता है लाल मिर्ची पाउडर, जिसमें जीत जाती हैं शेहनास, वही सलमान खन घर की female contestants को पूछते हैं कि बचे हुए nominated contestants में से किसको घर जाना चाहिए, जिसमें आरती सिंग और शेहना कि एंट तब सलमान खन को बैक टेंग जादा होने की विज़े से वो सेट पे चिलाने लगे थे, stay tuned for more details and please subscribe to dipsopedia